हेलो जी, आज मैं आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ chicken soup recipe. तो क्विकली हमने इसकी स्टार्टिंग कर दी है। सबसे पहले चिकन को वॉश कर लिया है, कढ़ाई में ऐड कर दिया है तेज़पात, तीन से चार तेज़पात ऐड किया है। साथ ही इसमें लहसुन की कुछ कलियाँ ऐड की हैं, गार्लिक विदाउट कट किया हुआ एंड साथ में ऐड कर दिया है इसमें अनियन, एक प्याज कट की हुई ऐड कर दी है। हरे धनिए के पीछे की जो डंडी होती है, स्टिक होती है, उसे तोड़ के वो इसमें ऐड कर दिया है वॉश करके। इसमें ऐड की है अदरक कट करके चॉप कर लेना है अदरक को, then उसके बाद में इसमें ऐड करना है। अच्छे से सब कुछ सौटे कर लिया है। फाइनली अब इसमें ऐड किया है मैंने chicken. Already chicken soup recipe मेरे चैनल पे अवेलेबल है, बट ये दूसरे टाइप से मैं बना रही हूँ, तो इसकी रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। चिकन सूप बनाने की बहुत तरीके की रेसिपी होती है, हर रेसिपी के बहुत वे होते हैं, बहुत टाइप्स होते हैं, तो मैं ये दूसरे टाइप्स की आपके साथ शेयर कर रही हूँ। आपको जिस तरीके से पसंद आए उस तरीके से बनाइएगा जी। तो मैंने इसमें ऐड कर दिया है पानी। पानी ज़्यादा ऐड किया है ताकि अच्छे से हमें एक लिक्विड फॉर्म में अच्छा सूप चाहिए था, तो आपको कम चाहिए तो आप कम पानी ऐड कीजिएगा। तो जी कुकर से मैंने, कढ़ाई से मैंने इसमें ऐड कर दिया है कुकर में। कुकर में अच्छे से विसल लगाएंगे इसमें। इसमें ten to twelve whistle medium flame पे लगने देंगे ताकि अच्छे से इसमें चिकन का फ्लेवर आ जाए सारा। जब अच्छे से चिकन गल जाएगा एंड उसका अच्छे से फ्लेवर आ जाएगा, उसके बाद में हम इसे क्या कर लेंगे, हम इसे छान लेंगे छन्नी में। तो इस तरीके से हमने इसका एक्स्ट्रा पार्ट निकाल लिया है, वाटर हमने छोड़ दिया है। तो वाटर को हमने रख दिया है पकने के लिए अगेन पतीले में। एंड आप एक ही बर्तन का यूज़ कर सकते हैं, मुझे कुकर की ज़रूरत थी इसलिए मैंने कुकर सब्जी बनाने के लिए यूज़ कर लिया, तो आप एक ही बर्तन का यूज़ कर सकते हैं। एंड एक्स्ट्रा पार्ट जो था वो मैंने इसका थ्रो कर दिया, चिकन को अलग कर लिया, चिकन के छोटे छोटे स्मॉल पीसेस कर लिए हैं। That's it. अब इसमें ऐड करूँगी मैं कॉर्नफ्लावर। टू टीस्पून मैंने कॉर्नफ्लावर लिया है एंड उसे हल्का सा थोड़ा सा पानी में घोल लिया है ताकि लम्स ना पड़े एंड इसमें ऐड करके चम्मच चला देना है। साथ ही इसमें ऐड कर देना है चिकन को। देखिए इतने छोटे छोटे पीसेस में ऐड कर लेना है। आप चाहें तो इसकी बोन्स ऐड कर सकते हैं, जो नहीं चाहते वो खाली इसके पीसेस ऐड करें, इसकी पीसेस को ऐड करें एंड बोन्स को फेंक दें, थ्रो कर दें। तो इसमें ऐड कर देना है, मैंने बोन्स भी की हैं, थ्रो कर देना है एंड इसमें ऐड कर देना है। अच्छे से इसे पकने देना है मीडियम फ्लेम पे। इसे अराउंड आपको टेन मिनट फिफ्टीन मिनट तक मीडियम फ्लेम पे पकने देना है। साथ ही इसमें ऐड करना है कोरिएंडर एंड इसे सर्व कर लेना है। आप थोड़ा थिक रखना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर ऐड ऐड कर देंगे एंड थोड़ा सा पानी कम ऐड करेंगे तो आपका, मुझे चाहिए था ज़्यादा लिक्विड फॉर्म में, तो ये बाद में रखे रखे भी थोड़ा थिक हो जाता है। तो ये बड़ा ही मज़े का बना था और बहुत ही टेस्टी बना था। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए।